Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator. और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं applications of oxidation in our everyday life. यहाँ पर हम मेनली दो प्रोसेस पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला प्रोसेस है Corrosion और दूसरा है Rancidity। तो सबसे पहले Corrosion से स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल है। देखो Corrosion का मतलब ना बहुत सिंपल होता है। आप लोगों ने आयरन देखा होगा, बहुत बार होता है कि आयरन में ना इस तरीके से देखो एक ब्राउन कलर की लेयर बन जाती है और वो जो आयरन है ना वो खराब होता जाता है, टूटता जाता है वो, है ना। तो which means ये एक अच्छा प्रोसेस तो नहीं है क्योंकि ये किसी भी मेटल को खराब कर रहा है। आयरन के केस में स्पेसिफिकली एक टर्म आता है जिसको हम रस्टिंग कहते हैं। So rusting is basically an example of corrosion only. Corrosion का मतलब क्या है? एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जो मेटल है वो आसपास के ऑक्सीजन से, वाटर से, एसिड से या मॉइस्चर से रिएक्ट कर रहा है and it is getting converted into an undesirable form. ठीक है, अपने बुरे से फॉर्म में वो चेंज हो रहा है, कन्वर्ट हो रहा है और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं Corrosion. ठीक है, इसकी वजह से जो थिकनेस होती है ना वो काफी ज्यादा रिड्यूस हो जाती है। जैसे यहाँ पर ये जो ब्राउन कलर का सब्सटेंस बन रहा है ना, इसको हम रस्ट बोलते हैं। ठीक है, और रस्ट का फॉर्मूला क्या होता है? F E two O three dot X H two O. Hydrated ferric oxide हम रस्ट को बोलते हैं। और जैसे ही जंग लग जाता है ना, रस्ट लग जाता है, रस्टिंग हो जाती है आयरन में, तो जो थिकनेस है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाती है और जो भी अच्छी प्रॉपर्टीज होती हैं, मेलिएबिलिटी, डक्टिलिटी मेटल्स की, जो हम थर्ड चैप्टर में पढ़ेंगे कि मेटल्स की क्या क्या प्रॉपर्टीज है, तो वो जितनी भी प्रॉपर्टीज होती हैं ना, अच्छी फिजिकल प्रॉपर्टीज, वो सब डिटीरियोरेट या खत्म होनी शुरू हो जाती हैं। समझ में आ गया? अब जो नोबल मेटल्स होते हैं, नोबल मेटल्स का मतलब लेस रिएक्टिव मेटल्स, जो कि आसपास ऑक्सीजन, वाटर इन सब के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, तो ऑब्वियसली वो रिएक्ट नहीं कर रहे हैं तो उनमें Corrosion भी नहीं होगा। ठीक है, Corrosion का एग्जाम्पल सबसे पहला देख लिया है रस्टिंग। रस्टिंग प्रोसेस किसमें होता है? आयरन आर्टिकल्स में होता है। ठीक है, उसके बाद सिल्वर में ब्लैक कलर की कोटिंग लग जाती है। ये ब्लैक कलर की जो कोटिंग लग रही है ना, ये किसकी है? देखो ये हमारे पास सिल्वर के आर्टिकल्स हैं, चमचे हैं यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर देखो ये ब्लैक कलर की लेयर इसमें लग गई है, किसकी है ये? सिल्वर सल्फाइड Ag2S, ये है इसका फॉर्मूला। सिमिलरली कॉपर में आ जाओ, कॉपर में आपने देखा होगा ये ब्लूइश ग्रीन कलर की यहाँ पर लेयर आ जाती है। ये किसकी वजह से आती है? बेसिक कॉपर कार्बोनेट की वजह से आती है। फॉर्मूला इसका ये होता है। फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देख लो। बेसिक किसके लिए आ रहा है? क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोक्साइड है, फिर कार्बोनेट because यहाँ पर कॉपर कार्बोनेट है। सो दोनों का मिक्सचर है, सिर्फ कार्बोनेट नहीं है।
यहाँ पर बेसिक कॉपर कार्बोनेट है, समझ में आ गया। तो इसकी वजह से जो हमारे पास ग्रीन लेयर आ रही है ना, इस प्रोसेस को ही हम क्या कह रहे हैं, Corrosion कह रहे हैं, and this is corrosion in copper. समझ में आ गया। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, I hope it is clear. अब इतना तो हमें समझ में आ गया है कि ये जो Corrosion का प्रोसेस है ये बहुत ही बुरा है मेटल्स के लिए, तो हमें इस Corrosion के प्रोसेस को प्रिवेंट भी कराना पड़ेगा, ठीक है, सो that जो मेटल्स है उनमें Corrosion हो ही ना। तो क्या हमारे पास मेथड्स हैं जिनसे हम प्रिवेंट करा सकते हैं? तो सबसे पहला है पेंटिंग। देखो ये मेरे पास कोई भी आर्टिकल है, let's suppose iron का आर्टिकल है, बाहर से अगर मैं पेंट कर दूंगी तो जो वो मेटल है उसका ऑक्सीजन, वाटर, मॉइस्चर, इन सब से जो कॉन्टैक्ट है वो टूट जाएगा, ठीक है। कॉन्टैक्ट अगर टूट गया तो वो जो आयरन आर्टिकल है या जो भी मेटल है वो बच जाएगा Corrosion से, ठीक है। उसके बाद ग्रीजिंग या फिर ऑयलिंग, अगेन ये करने का भी मोटिव क्या है कि we are cutting off the contact. When some grease oil is applied to the surface of an iron object, so air और जो मॉइस्चर है वो कांटेक्ट में नहीं आ सकती है, जिसकी वजह से वो जो आर्टिकल है वो Corrosion से प्रिवेंट हो जाएगा, बच जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद है galvanization. This is very important. Galvanization एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आयरन के आर्टिकल के बाहर से हम लोग जिंक की लेयर लगा देते हैं। अब रिएक्टिविटी सीरीज आप लोगों को मैंने पढ़ाई है, जो जिंक है वो आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है। तो बाहर से अगर जिंक की लेयर है तो जिंक रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन के साथ, जो आयरन है वो बच जाएगा, ठीक है। हेंस यहाँ पर क्या हुआ, वो जो आयरन आर्टिकल है वो प्रिवेंट हो गया Corrosion से। फिर उसके बाद आ जाओ एलॉइंग। एलॉय का मतलब होता है एक मिक्सचर, ठीक है, ये होमोजेनस मिक्सचर होता है, ये दो मेटल्स का भी हो सकता है या फिर एक मेटल और दूसरा हमारे पास नॉन मेटल भी हो सकता है। तो इस तरीके से जो हमारे मिक्सचर्स बनते हैं होमोजेनस मिक्सचर्स, उनको हम एलॉयज कहते हैं। एलॉय जब हम बनाते हैं ना तो जो हमारा Corrosion का प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है, because उसमें जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो दो मेटल्स की आ जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल अगर हम आयरन की बात करें तो हमने अभी पढ़ा इसमें ईजिली रस्टिंग हो सकती है, बट अगर आयरन में ही हम कार्बन का थोड़ा सा अमाउंट डाल देंगे तो इसको हम बोलेंगे क्या, इसको हम स्टील बोलेंगे, ठीक है। अब ये जो स्टील होता है ना, इसमें कभी भी रस्टिंग नहीं होती है और अमाउंट भी हम बहुत कम डालते हैं, 0.5% कार्बन डालते हैं। इतना कम अमाउंट कार्बन का डाल रहे हैं फिर भी जो प्रॉपर्टीज हैं वो इंप्रूव हो जा रही हैं, रस्टिंग यहाँ पर नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये हमारे पास प्रिवेंटिव मेजर्स हो गए। यहाँ पर देखो this is galvanisation, इसमें जिंक की कोटिंग कर दी गई है। और ये क्या है हमारे पास, ये पीतल होता है, ठीक है, this is brass. Brass में क्या होता है, कॉपर और जिंक होता है।
तांबा किसको कहते हैं? तांबा सिर्फ और सिर्फ कॉपर को ही कहते हैं, इसको पीतल कहते हैं, ये पीतल है, ठीक है, which is known as brass and this is an alloy. अब हमने Corrosion तो पढ़ लिया है, बहुत आसानी से हमने समझ लिया है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है Rancidity। अब Rancidity का क्या मतलब है? Rancidity का मतलब होता है जब हमारा कोई भी खाने वाला प्रोडक्ट है उसमें ऑक्सीडेशन हो जाए, तो उसमें बहुत ही बुरी सी स्मेल आने लग जाए, बहुत ही बुरा सा टेस्ट आने लग जाए, तो बस वही Rancidity है। घर में आपने देखा होगा कोई भी फ्रूट अगर आप बहुत दिन के लिए रख देते हो, कोई भी वेजिटेबल बहुत दिन के लिए बिना फ्रिज में डाले ऐसे ही रख जाते हो, तो ऐसे सड़ जाता है वो, है ना। ये सड़ने को ही हम ऑक्सीडेशन कह रहे हैं और इस ऑक्सीडेशन को ही हम Rancidity कह रहे हैं। So it is the process of oxidation of fats and oils जो कि खाने में प्रेजेंट रहते हैं, जिसकी वजह से बैड स्मेल यानी कि फाउल स्मेल एंड टेस्ट आने लगता है। सेम देखो ये एप्पल है, ये बहुत दिन तक ऐसे ही रख दोगे तो ये सड़ जाएगा, ऑक्सीडेशन इसका हो जा रहा है, इसी प्रोसेस को हम Rancidity कह रहे हैं, ठीक है। अब हम Rancidity को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, बिकॉज ये दोनों ही जो प्रोसेस हैं काफी बुरे हैं, तो कैसे हम कर सकते हैं? सबसे पहले एंटीऑक्सीडेंट्स हम ऐड कर सकते हैं। देखो ये जो Rancidity हो रही है ना, ये ऑक्सीडेशन की वजह से हो रही है, यानी कि ऑक्सीजन की वजह से हो रही है। अगर मैं ऑक्सीजन का जो कांटेक्ट है वो कट ऑफ कर दूं तो Rancidity भी नहीं होगी। तो एंटीऑक्सीडेंट डालने का मतलब ही यही है, एंटी का मतलब उल्टा, ऑक्सीजन का उल्टा, तो कोई भी एंटीऑक्सीडेंट हम डाल सकते हैं सो that जो ऑक्सीडेशन है वो ना हो सके, ठीक है। एग्जाम्पल भी है हमारे पास BHA and BHT, ये दो बहुत ही अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इसके अलावा अगर हमें रैंसिडिफिकेशन का जो प्रोसेस है उसको स्लो डाउन करना है तो हम सिंपली एयर टाइट कंटेनर्स में चीज़ों को रख सकते हैं। एयर टाइट कंटेनर्स में रखोगे तो क्या होगा, ऑक्सीजन बाहर की नहीं पहुंच पाएगी, या फिर आप वैक्यूम पैकेजिंग भी कर सकते हो, यहाँ पर भी जो ऑक्सीजन है वो नहीं पहुंच पाएगी, तो ऑक्सीजन का कट ऑफ हो गया तो Rancidity भी फिर खाने में नहीं हुई। या फिर जो अभी हमने डिस्कस करा था, हम सिंपली रेफ्रिजरेटर में किसी चीज़ को रख सकते हैं। इसके अलावा हम इनर्ट गैसेस डाल सकते हैं जैसे कि नाइट्रोजन। चिप्स सभी लोगों ने खाए होंगे, लेस खाए होंगे, ठीक है, उनका जो पैकेट है वो फूला हुआ होता है। आपने मम्मी पापा को कहते हुए भी सुना होगा कि अगर ये फुस्सी सा पैकेट है, मतलब वहाँ पर गैस अंदर फिल्ड नहीं है, तो इसको मत लो। क्यों मत लो? क्योंकि अंदर नाइट्रोजन गैस नहीं है। नाइट्रोजन गैस हम इसलिए फिल कर रहे हैं क्योंकि नाइट्रोजन ना बहुत ज़्यादा इनर्ट होती है, ये नॉर्मल टेम्परेचर पे रिएक्ट नहीं करती है, तो ये हमारे खाने के साथ रिएक्ट नहीं कर रही है और ऑक्सीजन का जो लाइक कांटेक्ट है वो भी कट ऑफ हो गया है। तो विच मीन्स अगर हम नाइट्रोजन को फिल करेंगे तो उस केस में ऑक्सीडेशन कभी भी नहीं हो पाएगा, ठीक है।
इसके अलावा देखो हम डार्क प्लेसेस में रख सकते हैं क्योंकि डार्क प्लेसेस में भी ऑक्सीजन का डायरेक्ट जो कॉन्टैक्ट है वो नहीं हो पा रहा है। तो ये हमारे पास प्रिवेंटिव मेजर्स थे, हमने अच्छे से देख लिए हैं। Corrosion को भी हमने पढ़ लिया है। आई होप आपको ये दोनों ही टॉपिक्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। विद दिस हमारा ये जो फर्स्ट चैप्टर है ये कंप्लीट होता है। ऐसे ही जो टॉपिक वाइज वीडियोज़ हैं वो इस चैनल पर आप लोगों को मिलने वाली हैं। Also I will be covering maths, तो मैथ्स के लिए भी यार तैयार रहना बिल्कुल। मैथ्स भी हम इतने ही बेहतरीन तरीके से कवर करेंगे जितने बेहतरीन तरीके से हम लोग यहाँ पर Chemistry को कवर कर रहे हैं। So that is it for this video. हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best.